Hello guys, myself Samiksha Agarwal welcomes you to codefreaks, a channel made for you, made by you. So let's now start todays LeetCode problem. The problem today we have to solve is fruits into baskets. So let's get into this problem. तो आज की जो ये problem है ना, उसके अंदर अपने को दो फ्रूट बास्केट्स दिए हुए हैं और अपने को बोला गया है कि एक फ्रूट बास्केट में अपन सिर्फ एक ही टाइप का फ्रूट डाल सकते हैं। अब अपने को बहुत सारे डिफरेंट नंबर ऑफ फ्रूट्स दे रखे हैं और अपने को बताना है कि इन सारे फ्रूट्स में से अपन मैक्सिमम कितने फ्रूट्स अपनी दोनों बास्केट्स में डाल सकते हैं और अपने को उन्हीं मैक्सिमम फ्रूट्स को रिटर्न कर देना है। अब इसके अंदर अपनी अपनी एक छोटी सी कंडीशन जो है वो ये है कि अपन ने किसी भी फ्रूट से अगर स्टार्ट किया, let suppose अगर अपन ने अपने फर्स्ट फ्रूट से स्टार्ट किया, अब ये ज़रूरी नहीं है कि अपन अपने फर्स्ट फ्रूट से ही स्टार्ट करें, अपन किसी भी फ्रूट से स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर अपन ने अपने फर्स्ट फ्रूट से स्टार्ट किया तो अपन ऐसा नहीं कर सकते कि सेकेंड फ्रूट को स्किप करके अपन थर्ड फ्रूट पे आ जाएँ। अपने को अगर अपन किसी भी एक फ्रूट से स्टार्ट कर रहे हैं तो अपने को लास्ट तक उसके पीछे के सारे फ्रूट्स को लेना ही पड़ेगा जब तक अपने बास्केट की कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती। अपन किसी भी फ्रूट को स्किप करके दूसरे फ्रूट पे नहीं जा सकते हैं। ये अपना सिंपल सा कैच है। इसके साथ साथ अपना जो भी मैक्सिमम फ्रूट्स वाला आंसर आएगा अपने को उसी को रिटर्न कर देना है। यही अपना सिंपल सा क्वेश्चन है। तो अगर अपन इस क्वेश्चन को इसी एग्जाम्पल से समझें तो इस वाले एग्जाम्पल में अपने को सिर्फ दो टाइप के फ्रूट्स दे रखे हैं और अपने पास दो ही बास्केट्स हैं, तो अपन इन सारे फ्रूट्स को अपने बास्केट्स में ले सकते हैं और थ्री ही अपना आंसर है जितने फ्रूट्स अपने को गिवन थे। अब अगर अपन इस वाले एग्जाम्पल की बात करें तो इस वाले एग्जाम्पल में अपने को थ्री टाइप के फ्रूट्स दे रखे हैं। एक तो जीरोथ टाइप का फ्रूट है, एक अपना फर्स्ट टाइप का फ्रूट है और एक अपना सेकेंड टाइप का फ्रूट है। अब अपने को सिर्फ दो बास्केट्स दी हुई हैं और हर बास्केट में अपन सिर्फ एक ही टाइप का फ्रूट रख सकते हैं। तो अगर अपन ने जीरोथ टाइप का फ्रूट रखा एक बास्केट में और दूसरी वाली बास्केट में अपन ने फर्स्ट टाइप का फ्रूट रखा तो अपने को सेकंड वाले फ्रूट को रखने की कहीं पे भी जगह नहीं है, इसलिए अपन ऐसा नहीं करेंगे। अपन क्या करेंगे, अगर अपन ने ऐसा किया कि अपन ने फर्स्ट फ्रूट को एक बास्केट में रखा और सेकेंड टाइप के फ्रूट को अपन ने दूसरी बास्केट में रखा, तो अपन क्या कर पाएंगे, एक फ्रूट को तो अपन ने एक बास्केट में रखा और ये जो सेकेंड टाइप के दो फ्रूट्स हैं इन दोनों फ्रूट्स को अपन एक बास्केट में रख पाएंगे। तो अपन टोटल कितने फ्रूट्स ले पा रहे हैं, थ्री फ्रूट्स ले पा रहे हैं और थ्री ही अपना आंसर है। अब अगर अपन इस वाले एग्जाम्पल से देखें तो इस वाले एग्जाम्पल में भी अपने को थ्री टाइप के फ्रूट्स दे रखे हैं, लेकिन अगर अपन स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट फ्रूट को अपन एक बास्केट में डालेंगे, सेकेंड फ्रूट को अपन एक बास्केट में डालेंगे। अब थर्ड फ्रूट के लिए अपने पास जगह नहीं बची है और अपन ऐसा कर नहीं सकते कि थर्ड फ्रूट को स्किप करके इन दोनों फ्रूट्स को वापस सेकंड बास्केट में डालते हैं, क्योंकि ये करना पॉसिबल नहीं है। अपने को पहले ही बोला गया है कि अपन किसी भी फ्रूट से स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद अपन किसी भी फ्रूट को स्किप नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, अपन अपने सेकंड फ्रूट से स्टार्ट करेंगे, इस वाले फ्रूट को एक बास्केट में डालेंगे, फिर इस थर्ड वाले फ्रूट को अपन एक और बास्केट में डालेंगे, फिर वापस ये जो दोनों फ्रूट्स है वो सेम है, इस वाले फ्रूट जैसे ही है, तो इसको अपन उस वाली सेम बास्केट में डाल देंगे। तो अपन कितने फ्रूट्स ले पाए, अपन चार फ्रूट्स ले पाए और चार ही अपना आंसर है। ऐसे ही अपने को अपने सारे questions को सॉल्व करना है। तो अब अपन देख लेते हैं कि अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैंने ये वाला एग्जाम्पल लिया है।
अब इस वाले एग्जाम्पल में अपना आंसर क्या होगा, अपना आंसर सिक्स होगा। तीन तो अपने जीरोथ वाले फ्रूट्स होंगे और तीन अपने फर्स्ट टाइप वाले फ्रूट्स होंगे, ठीक है। तो सिक्स अपना आंसर होना चाहिए। अगर अपना ये वाली स्टैक लेते हैं अपन तो अपना आंसर फाइव ही होता, और इधर अपने को आंसर सिक्स मिल रहा है और अपने को मैक्सिमम आंसर ही चाहिए जो कि अपना सिक्स है, ठीक है। अब अपन देख लेते हैं कि अपन इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए अपन क्या करेंगे, अपन सिंपली मैप में ट्रैवर्स करेंगे, मतलब मैप में सारी वैल्यूज़ को डालते जाएंगे और जब भी अपने मैप का साइज़ जो है वो टू से ज़्यादा हो जाता है, मतलब अपने को पता चल जाएगा कि अपने थ्री टाइप के फ्रूट्स आ रहे हैं, तो अपन क्या करेंगे उस केस में अपना जो फर्स्ट टाइप का फ्रूट है ना, जो सबसे पहले आया था, उसको पूरे को इरेज कर देंगे कि अपने को सिर्फ दो टाइप के फ्रूट्स ही चाहिए, ठीक है। तो अपन ने क्या किया, सबसे पहले जीरोथ टाइप का ये फर्स्ट वाला फ्रूट लिया, इसको अपने मैप में डाला और अपने आंसर को वन कर दिया कि अभी अपने को एक फ्रूट मिल चुका है अपने आंसर में। फिर अपन ने क्या किया, जीरोथ टाइप का फ्रूट ही था तो इधर इसको प्लस प्लस करके टू कर दिया और आंसर में भी अपन ने टू कर दिया कि अपने को दो फ्रूट्स मिल चुके हैं। फिर अपना ये थर्ड जीरो आया तो अपन ने इधर भी प्लस प्लस करके थ्री कर दिया और इधर भी थ्री कर दिया कि अपने को एक ही टाइप के तीन फ्रूट्स मिल चुके हैं। अब अपना आया वन, तो अपन ने क्या किया, अपन ने वन के कोरस्पॉन्डिंग वन किया। इस केस में भी अपने मैप की साइज टू ही है, अपने दो ही, मतलब अपन पहले क्या कर रहे थे, अपन सिर्फ एक ही बास्केट यूज़ कर रहे थे, और अपन ने दूसरी बास्केट यूज़ करना भी चालू कर दिया। अपने दो टाइप के फ्रूट्स हैं तो अभी अपना कुछ भी इनवैलिड कंडीशन नहीं आई है, तो अपन बोल देंगे कि अपने को चार फ्रूट्स मिल चुके हैं, तीन तो एक टाइप के और एक दूसरा टाइप का है, ठीक है। फिर सिमिलरली इन दोनों के लिए भी होगा कि इधर थ्री हो जाएगा और अपने को सिक्स वैलिड फ्रूट्स मिल जाएंगे, मतलब सिक्स फ्रूट्स मिल जाएंगे, एक तो तीन तो होंगे जीरो टाइप के और तीन होंगे फर्स्ट टाइप के। अब अपना आया टू, तो टू के कोरस्पॉन्डिंग जैसे ही अपन वन करेंगे तो अपने को पता चल जाएगा कि अपने मैप की साइज़ थ्री हो चुकी है, मतलब अपने अपने थ्री टाइप के फ्रूट्स आ चुके हैं। जैसे अपने थ्री टाइप के फ्रूट्स आएंगे तो इसको चेक करने के लिए अपन क्या करेंगे, जीरो टाइप के सारे फ्रूट्स को अपने मैप में से हटा देंगे, तो अपने मैप की साइज़ वापस टू हो चुकी है। अब अब लेकिन अपने आ, अपने पास कितने फ्रूट्स हैं, अपने पास एक तो अपने मैप में ये तीन फ्रूट्स है फर्स्ट टाइप के और एक ये वाला फ्रूट है सेकंड टाइप का। तो अपना आंसर क्या हुआ, अपना आंसर फोर हुआ है, लेकिन अपने को ऑलरेडी आंसर सिक्स मिल चुका है, इसलिए अपन अपने आंसर को अपडेट नहीं करेंगे। फिर अपना ये लास्ट सेकंड टाइप का फ्रूट आया है तो इसको भी अपन प्लस प्लस करके टू कर देंगे और अभी भी अपना आंसर इस केस में, मतलब इस वाली मैप की कंडीशन में अपना आंसर फाइव है और अपने को ऑलरेडी आंसर सिक्स मिल चुका है, इसलिए अपन आंसर को अपडेट नहीं करेंगे। अपनी इटरेशन खत्म हो चुकी है और लास्ट में अपना जो भी आंसर होगा अपन उसी को रिटर्न कर देंगे। एक बार इसका कोड देख लेते हैं। तो इसके कोड में मैंने सबसे पहले तो एक अनऑर्डर्ड मैप बनाया जिसके अंदर अपन ये वाला काम करेंगे। फिर मैंने एक आई जे बनाया अपने एरे के अंदर इटरेट करने के लिए और एक आंसर बनाया जिसके अंदर अपन अपना आंसर स्टोर करेंगे। फिर मैंने एरे में इटरेट किया। अब एरे में मैंने कैसे इटरेट किया मैं सबसे पहले आपको ये समझा देती हूँ।
हाँ, मैंने एक स्लाइडिंग विंडो का कॉन्सेप्ट रखा है। इसके अंदर मैंने क्या किया, आई को भी ज़ीरो से इनिशियलाइज किया है और जे को भी इधर रखा है। अब जे से तो अपन क्या करेंगे, अपन अपने पूरे एरे को इटरेट करेंगे, ठीक है। तो जैसे ही अपना जे ज़ीरो है, मतलब अपन ने ज़ीरो नंबर वाले फ्रूट को ले लिया है, तो अपन क्या करेंगे, J minus I plus one से ले लेंगे अपने आंसर को। जे माइनस आई क्या है, जे भी ज़ीरो है, आई भी ज़ीरो है, मतलब ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो हो गए और प्लस वन किया अपन ने, मतलब अपना एक फ्रूट अपने को मिल चुका है। तो अपन क्या करेंगे, आंसर में एक फ्रूट को स्टोर करवा देंगे। सिमिलरली फिर अपना क्या हुआ, अपना जे प्लस प्लस होके इधर आ जाएगा, ठीक है। फिर अपना क्या होगा, जे की वैल्यू वन है, आई की वैल्यू ज़ीरो है और इधर अपन ने प्लस वन किया है, ठीक है। तो अपना दो आ गया, मतलब अपने दो फ्रूट्स अपने आंसर में आ चुके हैं। सिमिलरली अपने आंसर में इधर तक फ्रूट्स आ जाएंगे, मतलब जे की वैल्यू जैसे ही इधर पहुंचेगी, टू पे पहुंचेगी, मतलब अपने तीन टाइप के फ्रूट्स आ चुके हैं अपने मैप में। तो उस टाइम अपन क्या करेंगे, उस टाइम उस टाइम अपन आई को प्लस प्लस करके, मतलब इधर जीरो के कोरस्पॉन्डिंग थ्री है तो अपन आई को तीन बार प्लस प्लस करेंगे और ये जीरोथ फ्रूट जो है ना, उन तीनों जीरोथ फ्रूट को अपन हटा देंगे। तो आई को अपन ने एक बार प्लस प्लस किया, फिर दो बार किया और फिर तीन बार किया, तो तीन बार प्लस प्लस करके आई इधर आ चुका है। अब अपने ये जो जीरो टाइप के तीनों फ्रूट्स है हट चुके हैं। अब अपन यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ही अपना जे जो है, जे अपना कहाँ पे पहुँचा है, जे अपना थ्री और थ्री सिक्स सेवन, मतलब सिक्स पोजीशन पे पहुँचा है और आई अपना थर्ड पोजीशन पे पहुँच गया। तो six minus three plus one हो गया है। तो अपना आंसर क्या है, अपना आंसर फोर आया, लेकिन अपने को ऑलरेडी आंसर में सिक्स मिल चुका है, इसलिए अपन उसको अपडेट नहीं करेंगे। सिमिलरली फिर अपन इधर देख लेंगे, ऐसे ही अपन चलते जाएंगे। तो यही मैंने इधर किया था कि मैंने ये पूरा इटरेट किया फॉर लूप, उसके बाद मैंने बोला कि अपने मैप में उस वैल्यू पे प्लस प्लस कर दो, फिर देखो कि अगर अपना जो मैप है उसकी साइज़ ग्रेटर देन टू हुई है तो अपना क्या होगा कि अपन क्या करेंगे, अपन अपने जब तक अपनी जो काउंट की साइज़ है, मतलब अपना जो फर्स्ट वैल्यू थी मैप में, ठीक है, जो आईथ वैल्यू थी मैप में, उसका काउंट जब तक ज़ीरो नहीं हो जाता तब तक उसके काउंट को माइनस माइनस करते रहो, और जैसे उसका काउंट जो है वो ज़ीरो हो जाए तो उसको इरेज कर दो अपने मैप में से, और अपने आई को प्लस प्लस करते रहो। तो अपना प्लस आई प्लस प्लस होगा तीन टाइम्स और अपना आई इधर आ जाएगा, ठीक है। और फिर अपना क्या होगा, अपने आंसर में मैक्सिमम वैल्यू स्टोर कर दो आंसर और J minus I plus one की, और लास्ट में अपने आंसर में अपना आंसर होगा तो अपने आंसर को रिटर्न कर दो। यही अपना सिंपल सा solution है। एक बार सबमिट करके देखते हैं। तो हाँ, बिल्कुल सबमिट हो रहा है, मतलब ये एकदम एक्यूरेट solution है, आप इसको बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं। होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ आया, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा। हम आपका डाउट सॉल्व करने के लिए हमेशा प्रेजेंट हैं। Thank you so much, thanks for watching, have a nice day.